And here we go. This is CA Rishabh Mentor for CA Foundation Accounts. कैसे हो राजा? आज मैं आपके साथ में डिस्कस करने वाला हूं पहला 60 डे स्ट्रैटेजी। ये मैं खुद अडॉप्ट किया था इन माय CA CPT। मेरे वक्त CA CPT था, that is CA CPT एक MCQ exam होता था जिसमें आपके चारों के चारों सब्जेक्ट MCQ रहते थे। आप बोलोगे सर कितना अच्छा है, सुन मुन्ना, वो MCQ एक दिन के अंदर चार पेपर देने पड़ते थे। आज तो तुम्हारा अल्टरनेट डे है, वैसे एक दिन के अंदर चार पेपर देने पड़ते थे, समझे? तो यस, पहले मैं अपना स्टडी शेड्यूल सेट कर रहा हूं। क्या शेयर कर रहा हूं? Study schedule. अब सर आप उठते कितने बजे थे? सच सच बताओ, आप उठते कितने बजे थे? मेरा वेकअप टाइम था सर पांच बजे, छह बजे। अरे नहीं रे मुन्ना, साढ़े ग्यारह बारह बजे मैं उठता था। सर सुबह के की रात के नशे वशे तो नहीं कर रहे थे? मैं सुबह के साढ़े ग्यारह उठता था, उसका कारण आगे पता चलेगा। मैं सुबह के साढ़े ग्यारह उठता था, फिर साढ़े ग्यारह बारह बजे उठे, थोड़ी अंगड़ाई लिए, नाश्ता वाश्ता खाए, लाइब्रेरी ऑब्लिक रीडिंग रूम। अब मैं घर पे नहीं पढ़ता था क्योंकि मेरे को लग रहा था कि मैं घर पे डिस्टर्ब होता हूं, तो मैं एक library oblique reading room join कर लिया था। वहां मैं साढ़े बारह के आसपास पहुंच जाता था और पढ़ाई शुरू कर देता। साढ़े बारह से दो या ढाई तक, साढ़े बारह से दो या ढाई तक मैं कंटिन्यूसली पढ़ता था बिना बिना नींद आए। कारण है बारह बजे तो उठाऊं कुंभकर्ण समान, अभी क्या नींद आएंगी? ओके। और दूसरा नींद आने का कारण ये नहीं था, नींद इसलिए नहीं आती थी because मैं देख रहा हूं भाई उसका तीसरा अटेम्प्ट है, उसका चौथा अटेम्प्ट है, उसका आठवां है, पढ़ ले ऋषभ नहीं तो तेरे भी लगेंगे। तो मेरी फटती थी, मैं पढ़ता था, तो मेरी फटनी चाहिए, इसलिए मैं रीडिंग रूम और लाइब्रेरी जाता था। वहां से दो ढाई बज गए, अब खाने के बाद पक्के थे हाँ। फिर मैं लंच लेता था, लंच ब्रेक होता था मेरा ढाई से सवा तीन, साढ़े तीन। सर ये क्या है, एक घंटा आप चकलस कर रहे थे क्या? हम तो पंद्रह मिनट में खा के वापस बैठ जाते पढ़ने। अब सुनो, मैं खाता था, मेरे को पता था खाने के बाद नींद आएगी, तो मैं टहलता था, तो मैं डांस नहीं करता था, टहलता था। और टहलते वक्त मैं लोगों को देखता था, एंड यस लोगों में हर कोई आता है, क्लियर। मैं देख रहा हूं, ओ अच्छा तू ये काम कर रहा है, ओ अच्छा तू ये काम कर रहा है। तो हमने पूरा गांव घूमते थे, एक घंटा लाइब्रेरी रूम से गोल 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 पूरा घूमते थे मस्त, ताकि जो मैंने खाना खाया है उस वजह से मेरे को नींद ना आए। फिर मैं वापस पढ़ता था, साढ़े तीन से साढ़े पांच बजे तक, और डॉट साढ़े पांच बजे मैं रीडिंग रूम से निकल जाता था, बिकॉज ठुकरा के मेरा प्यार अब तू इंतकाम देखेगी। अरे ऐसा कुछ नहीं था मेरे साथ, मैं जिम जाता था। क्लियर? सर एग्जाम टाइम में भी जिम जाते थे क्या? हाँ जी, मैं छह बजे के आसपास जिम पहुंच जाता था और साढ़े सात के आसपास निकल जाता था जिम से। ठीक है, सॉलिड है मेरी लाइफ। जिम चले गए। अब जिम क्यों जाता था? ताकि मैं थकूं, क्योंकि भाई मैं उठा ही बारह बजे हूं, साढ़े सात घंटे में आदमी थकता नहीं है। मैं थकने के लिए जिम जाता था, बहुत तगड़े से जिम मारते थे कि भाई आदमी पूरा थक जाए, और आके आई यूज टू स्लीप, और मैं आठ बजे से रात को आप बोल सकते हो साढ़े ग्यारह, साढ़े ग्यारह बारह तक सोते थे, फिर उठते थे, कुछ खाते थे, एंड यहां से मेरी स्टडी शुरू होती थी। तो मेरी जो क्वालिटी स्टडी का टाइम रहता था वो क्या था? मैं साढ़े बारह से कब तक, मोटा मोटी सुबह के साढ़े पांच छह बजे तक ये मैं पढ़ता था। अब एक बात बताओ, इसमें जो मेरा ब्रेक टाइम था ना, इसमें जो मेरा ब्रेक टाइम था वो मैक्स हाफ एन आवर था, क्योंकि कारण है ना रात को डिस्ट्रैक्शन हो रहे, मेरे को रात को कोई डिस्ट्रैक्शन ही नहीं ना, कोई डिस्ट्रैक्ट करने वाला नहीं है ना, मम्मी याद करेंगी ना पापा याद करेंगी ना कोई और याद करेगा। क्लियर? पापा याद करेंगे, सॉरी। क्लियर? तुम समझ गए मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। क्लियर? तो मेरे को कोई याद करने वाला तो है नहीं बिल्कुल। बीइंग वेरी ऑनेस्ट, जेन्युइनली मैं सिंगल था, कसम से बता रहा हूं, सिंगल था, आपको भरोसा हो या ना हो, सिंगल था तभी रात को पढ़ पाता था और कोई डिस्ट्रैक्शन भी नहीं था लाइफ में। क्लियर? सॉर्टेड है। अगर आप मेरे अब आवर्स कैलकुलेट करो तो यहां पे पांच घंटे हो रहे थे रात को, रात में मैं पांच घंटे पढ़ रहा था एंड पढ़ रहा था, और ये मेरी इफेक्टिव थी, ऐसा नहीं कि चकलस करते हुए पढ़ रहा था। और फिर जो रीडिंग रूम में मैं पढ़ रहा था, कितना पढ़ रहा रीडिंग में? दो घंटे, डेढ़ दो घंटा वहां पे और दो घंटा यहाँ पे, मोटा मोटी दो दो चार, अपन साढ़े तीन घंटे ले लेते हैं एवरेज आउट करके, तो साढ़े आठ घंटे की मेरी इफेक्टिव और क्वालिटी स्टडी होती थी। क्लियर? अब मैं पढ़ता कैसे था? मैं एक सब्जेक्टिव और एक थियोरेटिकल, एक सब्जेक्ट और एक थ्योरेटिकल पेपर लेता था और वैसे पढ़ता था। अब सब्जेक्टिव और थियोरेटिकल में क्या, थियोरेटिकल में मैं हाईलाइटर यूज करता था मेरी फर्स्ट रीडिंग में। हाईलाइटर यूज करके मैं बड़े-बड़े पैराग्राफ को छह लाइन में कन्वर्ट कर देता था। आपके लिए तो भाई गुरप्रीत सर है, उन्होंने संजीवनी बूटी दे दी आपको। तो हमारे टाइम में कोई गुरप्रीत सर नहीं थे, हमारे पास कोई संजीवनी बूटी नहीं थी, हम खुद से बनाते थे नोट्स। आपके पास तो है, तो do refer Gurpreet sir के संजीवनी बूटी वाले नोट्स। परफेक्ट। और अगर आप नहीं रेफर करना चाहते हो तो आप खुद को उस बड़े-बड़े पैराग्राफ को छोटे-छोटे लाइंस में बनाना पड़ेगा ताकि आप जल्दी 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 याद कर सको। अब सब्जेक्टिव में मैं कॉमन क्वेश्चंस नहीं करता था, कॉमन क्वेश्चंस नहीं करता था और कॉमन एडजस्टमेंट्स नहीं करता था। लाइक like, अब मेरे को पता है अकाउंट्स में बीआरएस बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट में cheque issued but not yet presented for payment, cheque deposit but not cleared, amount directly deposit, amount directly withdrawn, ऐसे बहुत सारी चीजें कॉमन रहती हर क्वेश्चन में। मेरे को एक बार समझ गया ना क्या करना है, बस बात खत्म। उसके बाद वो चीज मैं रेफर नहीं करता था, मैं सिर्फ नए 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 एडजस्टमेंट्स और पॉइंट टिक करता था जो मुझे रिवाइज करने हैं या जो मुझे वापस देखना है। सेम मैथ्स में भी, अरे टीवीएम का मैंने एक क्वेश्चन कर लिया एन्युटी मेथड के हिसाब से, अब वैसे टाइप के क्वेश्चन बार-बार नहीं करूंगा। तो मैं अपने टोटल, अगर मेरे पास 600 क्वेश्चन थे, मैं उन्हें स्ट्रीमलाइन करके 100 क्वेश्चन पे ला लेता था। अब इसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ था कि मैं अपना सिलेबस छोटा कैसे करता था, शॉर्टन कैसे करता था, उसका मैं आपके लिए लिंक इस लेक्चर के नीचे डलवा दूंगा और शायद आई बटन में भी आ जाएगा, मुझे नहीं पता, I am not that tech savvy कि कहां पे आएगा, या तो लिंक इसके नीचे रहेंगी लेक्चर के, ये सेशन के, या ऊपर आई बटन में आ जाएगा। तो वो जरूर आपने देखना चाहिए कि आखिर आप सिलेबस को छोटा करते कैसे हो। क्लियर? अब पहली बार की रीडिंग में मेरे को 15-20 दिन लगते थे। क्लियर? सेकेंड टाइम मेरा 10 दिन में होता था, क्योंकि अब मेरे को पता है मेरे को सिर्फ पढ़ना क्या है। आपको भली 30 दिन लग जाए कोई फर्क नहीं पड़ता। आपकी फर्स्ट रीडिंग, फर्स्ट बार जब आप प्रैक्टिकल चैप्टर कर रहे हो, 30 दिन लग जाए चारों सब्जेक्ट मिला के कोई फर्क नहीं पड़ता। बट उसके बाद जो एक महीना रहेगा ना, वो एक महीने में आप दो बार करते हो, क्योंकि भाई अकाउंट्स अब मेरे को 600 क्वेश्चन नहीं देखने हैं, अब मेरे को देखने हैं 100। मेरे को लॉ में पूरी बुक नहीं पढ़नी है 200 पेजेस की, अब मेरे को पढ़ने हैं टोटल मिला के सारी लाइंस जो आपने हाईलाइट की थी सबको प्लस करोगे मात्र 30-40 pages. Clear? Same goes with eco, same goes with maths. तो अब मेरा सिलेबस जो पहले 100% बुक में था उसको मैंने छोटा कंसोलिडेट छोटा छोटा करते हुए मैंने सिलेबस को 30% पे ड्रॉप कर दिया।
तो अब 600 क्वेश्चन थे, 100 मैंने तो 16 पे ड्रॉप किया था, आपको तो मैं 30 बोल रहा हूं, 180 क्वेश्चन, 600 में से सिर्फ 180 क्वेश्चन चूज करने हैं। अब आप कितने बार रिवाइज कर सकते हो? अब आप बोले एक महीने में कम से कम 2 बार रिवाइज कर सकते हो। अब मैं कौन से बेसिस पे रिवाइज करता था? मेरा बेसिस ऑफ रिवीजन रहता था previous year questions, MTP, RTP, ये तीनों मेरे बेस रहते थे टू रिवाइज। ये तीनों के बेसिस पे ही मैं रिवाइज करता था हर चीज। और मैं आपको आज बता रहा हूं, icai का मॉड्यूल और पीवाईक्यू एमटीपी आरटीपी लिंक्ड है। मैं icai के मॉड्यूल में चुनिंदा क्वेश्चन करता था, बाकी मैं एमटीपी आरटीपी पीवाईक्यू पे कॉन्सेंट्रेट करता था। बिकॉज मानो ना मानो CA Foundation कहीं ना कहीं डिपेंडेंट है पीवाईक्यू एमटीपी आरटीपी पे, इंटर डिपेंडेंट है पीवाईक्यू एमटीपी आरटीपी पे, फाइनल डिपेंडेंट है पीवाईक्यू एमटीपी आरटीपी पे। तभी तो है ये भाई, और तभी तो इनकी बुक्स ठकाठक बिकती है रे। समझना बात को, क्यों नहीं समझ रहा? तो दैट इज इंपॉर्टेंट। icai के कुछ चुनिंदा क्वेश्चन, जैसे आप फाउंडेशन में हो तो जो सेल्फ सॉल्विंग वाले क्वेश्चन है वो तो आपने करना ही करना है, सेल्फ सॉल्विंग वाले क्वेश्चन करना है। और जो icai ने सॉल्व इलस्ट्रेशन दिए उसमें से अगर बहुत ही आपको कुछ इंपॉर्टेंट लग रहा है तो ठीक है, लेकिन एक बार अगर आपने पीवाईक्यू एमटीपी आरटीपी कर ली तो आपको समझ में आया icai का मॉड्यूल बहुत इजी है उसके सामने और आपका लेवल डन है। ठीक है मुन्ना, सो होप सो आप वर्क करोगे अपने सबसे पहले स्टडी स्केड्यूल पे, उसके बाद क्वेश्चंस आप ये सॉल्व करोगे। और आपको पता हो या ना पता हो, ये मेरा टाइम टेबल था, इतने बजे सोऊंगा, इतने बजे खाऊंगा, इतने बजे जाऊंगा। ओके, ये मेरा टाइम टेबल था। और आपको अब एक स्टडी टेबल भी बनाना पड़ेगा पढ़ने का। स्टडी टेबल मतलब स्टडी का टाइम टेबल। आपको अपने आप को रियलिस्टिक टारगेट देने पड़ेंगे, आपको अपने आप को रियलिस्टिक टारगेट देने पड़ेंगे कि आज, आज मैं लॉ का कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पूरा खत्म करके उठूंगा, दुनिया इधर की हो जाए या उधर की हो जाए, मेरा बर्थडे हो कि मेरी गर्लफ्रेंड का बर्थडे हो कि मेरे बॉयफ्रेंड का बर्थडे हो, कोई लेना देना नहीं, आज का टारगेट ये मैं खत्म करके उठूंगा या उठूंगी। एंड ये रियलिस्टिक टारगेट होना चाहिए। पता चल रहा नॉर्मली कॉन्ट्रैक्ट एक्ट करने को 3 दिन लगते हैं, आप बोलते हैं एक दिन में करूंगा, क्या रियलिस्टिक है क्या? नहीं। ओके, अकाउंट्स में कंसाइनमेंट चैप्टर एक दिन में होता? हाँ होता, बिल्कुल होता। ये होता है रियलिस्टिक टारगेट। क्या 2 घंटे में होता? नहीं। तो आपको अपने आप को रियलिस्टिक टारगेट देने पड़ेंगे, आपको अपना टाइम टेबल बनाना पड़ेगा कि आप कौन से दिन पे कौन सा चैप्टर एंड करोगे। एक प्लानर बनाना पड़ेगा आपको पूरा अगले 60 दिन का, और वो प्लानर चैप्टर वाइज रहना चाहिए, और हो सके तो टॉपिक वाइज बना लो। आज ट्वेंटी फोर्थ है, ट्वेंटी फोर्थ को आपको पहला पेपर है, अभी भी 60 दिन एग्जैक्ट बचे हुए हैं, क्लियर? और आखिरी के 5 दिन रिवीजन के लिए आपने छोड़ना चाहिए। तो आपको टाइम टेबल बनाना है 55 दिन का कि मैं इतने बजे उठूंगी, इतने बजे उठूंगा, इतने बजे सोऊँगी, इतने बजे सोने का है।
ये दिन पे ये टॉपिक खत्म करूंगा और ये रियलिस्टिक रहना चाहिए जितना आप कर पाओ। परफेक्ट। मोबाइल, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम सबसे जिंदगी अपनी हटाओ और मुद्दे की बात है दूसरों के डाउट सॉल्व करना बंद करो, क्योंकि ये टाइम पे आपको खुद को टाइम देना है, दूसरे को नहीं। और जब आप दूसरे को टाइम देते हो उसका डाउट आपको ना हो बट आपको आ जाएगा तो आपका कॉन्फिडेंस लो हो जाएगा। अरे मेरे को किसी ने पूछ लिया, अरे भाई इसका डाउट का आंसर क्या है, पहले तो उसको समझाने में मैंने अपना समय खराब किया, ये टाइम पे मेरा time is very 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 precious. उसके बाद मेरे को डाउट नहीं था बट उसका क्वेश्चन सुनने के बाद मेरे को डाउट आ गया तो भाई मेरे लग गए, मेरा कॉन्फिडेंस लो हो जाएगा उस चैप्टर में जो मैं ऑलरेडी सॉल्व कर चुका हूं। उसके बाद बुक्स चेंज मत करो, जो बुक आपके पास है वही बुक आपकी फाइनल है और वही बुक आप पढ़ते रहोगे। दूसरों की फोन मत उठाओ और किसी को ये मत बोलो या ये मत पूछो कि तेरा कितना चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। कोई आपको पूछ रहा है तेरा कितना हुआ है, बोलना पूरा सिलेबस हो गया तेरे को क्या, या बोलना कुछ नहीं हुआ मैं फेल होने वाला हूं। क्लियर? डोंट आस्क कि तेरा कितना हुआ है, डोंट आंसर कि तेरा कितना हुआ है या मेरा कितना हुआ है। बात खत्म। टेंशन अपने पे मत लो, दूसरों की टेंशन अपने मत लो। क्या होता है जब आपको लगता है यार उसके चार चैप्टर हो चुके मेरे तीन ही हुए, आप पे प्रेशर बनता है, प्रेशर में आप फिर ढंग से नहीं पढ़ते हो। या उसके दो चैप्टर हुए आपके तीन हुए, आप बहुत लीनिएंट हो जाते हैं, अरे हाँ ना भाई उसके तीन दो ही हुए मेरे तीन हो गए, आप थोड़ा आराम पे हो जाते हो। तो डिस्कशन मत करना कभी कि आपका कितना हुआ है, और कोई पूछे ना बोलना भाई छोड़ ये सब बातें, ये सब बातें करनी है तो फोन रख दे। डाउट ये टाइम पे मत आंसर करना, क्योंकि हो सकता है वो डाउट आपको ना आया हो चैप्टर सॉल्व करते वक्त, उसको आया और आपका आंसर नहीं आया, आप कॉन्फिडेंट नहीं रहोगे। तो ये टाइम पे don't play psychologically with your brain, दिमाग को पीस में रखो, दिमाग को शांत रखो। क्लियर? साइकोलॉजी है जो आपको जीतने में मदद करेगी और जो आपको अच्छे मार्क्स लाने में मदद करेगी। साइकोलॉजिकली जब आपने कोई चैप्टर कंप्लीट कर लिया, आप कॉन्फिडेंट फील करोगे, तो psychology is the key. Once again repeating, target realistic होना चाहिए, कंप्लीशन पे आपने खुश होना चाहिए, किसी से ये नहीं पूछना तेरा कितना हुआ, ना किसी को बताना आपका कितना हुआ, और किसी और के डाउट सॉल्व करना बंद करो। यूट्यूब है उसके पास कि वो डाउट अपना यूट्यूब पे जाके देख सकता है, या उसने कोई पर्टिकुलर कोर्स परचेस किया, सब्सक्राइब किया, कंसर्न फैकल्टी से जाके पूछे, आपको आंसर नहीं देना है। भले आप लगोगे मैं मीन हूं, मेरे में एटीट्यूड है, है। सौ बात की एक बात, मेरे लिए फाउंडेशन निकालना कंपलसरी है। Am I very clear? चलो, that's all for the day guys, see you all, see you, bye bye, take care. This is CA Rishabh Arora signing off.